मेघनाद के साथ युद्ध करते हुए राम और लक्ष्मण दोनों ही बेहोश हो गए और युद्ध भूमि में गिर पड़े। रावण ने सीता को डराने के लिए उनके पास यही खबर भिजवाई कि राम और लक्ष्मण की मृत्यु हो गई। लेकिन सीता को जब इस बात पर विश्वास नहीं हुआ तो रावण ने त्रिजटा नाम की अपनी राक्षसी को कहा कि तुम सीता को पुष्पक विमान में बैठाकर ले जाओ और युद्ध भूमि में राम और लक्ष्मण का शव दिखाओ। त्रिजटा के साथ पुष्पक विमान में बैठकर सीता जब युद्ध भूमि में पहुंची और उन्होंने राम और लक्ष्मण को अचेत देखा तो उन्हें वाकई ये लगा कि दोनों की मृत्यु हो गई है और सीता जोर जोर से रोने लगी। और तब त्रिजटा ने रहस्य खोला और सीता से कहा कि तीन ऐसे लक्षण हैं जिनसे पता लगता है कि तुम्हारे पति अभी जीवित हैं। पहला ये कि इनका चेहरा थका हुआ है, जबकि मृत व्यक्ति के चेहरे पर एक अलग तरह की शोभा होती है। दूसरा ये कि इनकी सेना उदास नहीं है, सिर्फ इन्हें घेर कर सुरक्षा दे रही है। और तीसरी सबसे ज़रूरी बात यह कि पुष्पक विमान में कोई विधवा औरत बैठ नहीं सकती, तुम बैठी हो इसका मतलब तुम्हारे पति अभी जीवित हैं। और ये बात हमें valmiki Ramayana के lanka kand के अड़तालीसवें अध्याय में मिलती है।